प्रिश्ट किस्टर परसाथ बिना अपॉइंटमेंट के और तुम यहाँ? वक्त कम था इसलिए अचाना काना पड़ा इस चेक बुक के हर पन्ने पर मैंने दस्थकत कर दिये हैं रकम आप जेतनी चाहें भर सकते हो लेकिन मेरे बेटे को खानूं के शिकन जैसे चुड़ाना है जिसे आपके भाई इंस्पेक्टर जॉला पर साथ एक किरिफदार कर दिया है और ये काम सिर्फ आप ही कर सकते हैं तुम्हारे बेटे को जमानत की जरूरत है हमारी नहीं जानता हूँ मगर रत कर दिये है जमानत कोट ने इसलिए ताप के पास आयों हम अभी तक नहीं भूले महाकाल के जिस अरजन को तुमने सजा दिल्वाई थी हमारे हाथों वो दरसल बेकुसूर था उसकी माँ और उसके भाई के खून के बावजूद सजा अरजन को मिली और जाती तहकीखात के बाद जब तक हमें पता चला हम अरजन को सजा दिल्वा चुके थे और अरजन की बेगुनाई का सबूत कोई भी नहीं था हमारे पास और जो सबूत नीलम के पास थे सो तुम्हारे बेटे ने नीलम का खून करके वो सबूत भी ख़त कर दिये और अब महाकाल तुम्हारे बेटे को तो कानून के लंबे और चोड़े हाथ वो जहां कहीं भी होगा, जैसे भी होगा, खैंस लाएंगे. इसका मतलब आप मेरे बेटे को नहीं छुड़ाएंगे. छुड़वाएंगे, जरूर छुड़वाएंगे महाकाल. अफसोस फांसी के फंदे से नहीं, दुनिया और तुमारी जन्जट से. इस जवाब का मतलब समझते हो कृष्ण परसाथ, महाकाल सिर्दूश्मनी और अंजाम एक भयानक तूफान. अंजाम का डर सोचना अमारे लिए बेकार और बेसूध है. रही बाद तूफान की महाकाल, तो किष्टी और बादबान तो क्या, हम तो वो भमर हैं, जिसमें समुन्दर के समुन्दर डूल जाते हैं. कृष्ण परसाथ, सारा बंबई शहर इस बात का भी कवा है, कि महाकाल जो सोचता है, वो कर दिखाता है. अगर आप मेरे बेटे का केस नहीं लड़ेंगे, तो आप उसके खिलाफ भी नहीं लड़ेंगे, और अगर आपने ऐसे गलती की, तो उसका अंजाम सिर्फ मौत का तांड़ा होगा. याद रखो कृष्ण परसाथ, मेरा नाम है महाकाल, काली का पुजारी हूँ मैं, लिबास भी काला, ठंदा भी काला, और दुश्मनों को जो कफंता नहता हूँ, वो भी काला. काले धन्दे वाले, ये अपने काले धन की सफेज चकबुक तो लेता जा. रुको, एक बात हमारी भी सुनते जाओ काली के पुजारी, चिपकली के बच्चे कभी मगरमच नहीं बन सकते, वो दीवार पर रेंगते रेंगते ही मर जाते हैं. कृष्ण परशाद को दुनिया एक कानूनी पंजा कहती है, और वो पंजा एक शेर का है, जिस पंजे में कानूनी मुझरिमा कर कुछला जाता है. अमारी रायमानों अपने बेटे की अर्थी का सामान तयार रखो, क्योंकि किसी भी वक्त कोर्ट उसे सजाए मौथ देगा ही. किस के पंजे से किस की मौथ होगी और किस की अर्थी उठेगी, इसका फैसला अदालत के फैसले के बात ही होगा, कृष्ण परसाद. यूर अनर, ये सच है के मेरे मुख्किल रौकी वर्मा ने जाली पासपोर्ट बनवा कर हिंदुस्तान से बाहर जाने की कोशिश की, लेकिन इसका मतलब ये हर्गिज नहीं है, कि इन्होंने नीलम का खून भी किया, इन्हें मैं शक्की बन्याद पर गिरुफतार किया गया ह यूर अनर, कुछ वकील साहिबान को बेतुकी बाते करके अदालत का कीमती वक्जाय करने की आदत होती है, ये बात ना तो अदालती को पसंद है, और ना हमें, यूर अनर, मिस नीलम का गतल, राकी वर्मा के हाथों से ही हुआ है, इसका एक मुकमिल सबूत हमारे पास है, ज ठीक है, इजादत है, यूर अनर, नीलम को खट करने के लिए, राकी वर्मा ने अपने हाथों पिस्टॉल लेकर उसका पीछा किया, नीलम भागती हुई, एक मच्छियों की तुकान में गुजगी, जा उसने अपने ही कैमरे से राकी वर्मा किये, फिल्म खेजी, नीलम ये सोचकर के राकी वर्मा दूशी तरफ चला गया है, छुपके बाहर निगली, और उसी वक्त बाहर खड़े हुए राकी वर्मा ने अपनी पिस्टॉल से नीलम के सीने को चलनी कर दिया, और वहां से वो सारे सबूत उठवा लिये, ये वीडियो फिल्म नीलम के इस कैमरे से उत्री, गुद्वत का खेल देखिए, मरते वक्त जहां ये कैमरा गिरा, वो मुद्विम ने तो नहीं देखा, लेकिन इंस्पेक्टर जॉला परसाद ने देखा, इस मुद्विम ने वो सब सबूत तो जला दिये, जो आज अरजिन को निर्दोश थाबित कर सकते थे, मगर, गुद्वत के तमाशे ने ये सबूत ऐसा जिन्दा रखा, जो रॉकी वर्मा को फांसी के तखते तक ले जाएगा, देट इस आल, यूर अनर, देट इस आल, रॉकी वर्मा की नकली पासपोर्ट पर हिंदुस्तान छोडने की कोशिश, इंस्पेक्टर जौला परसाथ की गवाही, और नीलम के खून की ये वीडियो फिल्म, इन बातों का ठो सुबूत है, कि रॉकी वर्मा ने नीलम का पीछा किया, और उसे बड़ी बेरहमी से कतल कर दिया, इसलिए अदालत ताजी रात हिंद, जेरे दफा तीन सो दो के मताबिक रॉकी वर्मा को फासी की सजा सुनाती है, हैंकिल जट और इस तरह माकाल का बेजा रॉकी अपने ही कर्मों का फल पाकर एक दिन फासी पर लटका दिया गया, उसी दिन की बात है, हम अपने दोस्त की शम्चान न्यात्रा में शम्चान गये थे, क्रिश्न परसाद, अच्छा हुआ तुमे ही मिल गये, क्रिश्न परसाद, अब जरा जलती हुई चिता की शोलों को गवर से देखो, जो चीश ची कर्मों से मेरे बेटे की मौत का इंतकाम मांग रहे है, लेकिन तुम्हें तु मरना नहीं, जीना है, अब कोई नहीं जीएगा, क्रिश्न परसाद, कोई नहीं, तुम्हारे जिद, और तुम्हारे अंकार के आग ने सब कुछ चला दिया है, गानून करे भी तो क्या करे, जो दूसरों के खून को पानी समझ के बहाता है, वो अपने गंदे कर्मों के आग में इसी तरह जल जाता है महाकाल, मगर ये चलने वाला कोई और नहीं, महाकाल का इकलाउता बेटा था, जो अपने चिता की लग़ियों के साथ कई और चिताएं चला कर जाएगा, और से देख, और से देख उन तिन चिताओं, मैंने तेरे खानदान के लिए तयार की है, मैंने खास्म खाई है, अपने बेटे की चिता की आग ठंडी होने से पहले, तेरे सारे खानदान की चिताएं इसी शम्शान खाट में चलवाऊँगा, खुष्टा परसाथ, यहां से तुम्हारे घर का फासला सिर्फ तीस मिनट का है, बीस मिनट के अंदर-अंदर, तुम्हारे सारे परिवार की मौन्त तुम्हारे घर तक पहुँचाएगी, अगर बजा सकते हो, तो बजा कर दिखाओ, भबी, आप तैयार है ना? मैं तु बिल्कुल तैयार हूँ, मुन्ना तैयार हो रहा है, कोट से उनका फोन है था, वो किसी वकिल के शमसंद यत्र में गये है, उनके आते ही हम लोग चले चलेंगे, भबी, तो एक काम कीजे न, मेरे लिए गर्मगरों कप चाय बना दीजे, मैं आभी ना आके तैयार होगर आता हूँ, जाओ, थांक्यू भबी, जो आला जी घर पे हैं, उनसे केस के सिलसले में आर्जेंट बात करनी है, हाँ हैं, जाइए अंदर, जो अला साहब अंदर हैं, हाँ हाँ, आईए, आप लोग यहां बैटिये, मैं साहब को बलाता हूँ, अभी, मेरा टावल नहीं मिल रहा है, अरे रामो, शाब को टावल दो, अरे बलात है? वे लोगğimiz के में घॉआए यहा झाल्जे के समने घुदंखे यह इनपर इनपरहाँ यह ड slang के से रहाँ पे ब placed अजए है नहीं में का तॉआ अपिला चैस जोूज ह're बात है, मामी, मैं तयारू, आपन ने जाया वो लोग कौन थे? साहब, कोई पुलिस वाले और वकील थे पुलिस वाले और वकील थे इस तरहे हमारे तन मन के टुकड़े हम से हमेशा के लिए जुदा हो गए ना हम रो सके और ना ही हम तूट सके इंतकाम के जलते हुए शोले और उन दरिंदों के मौत का मकसद अपने सीने में लिए हम आज तक जी रहे हैं और जब उन हत्यारों का असली रूप हमारे सामने आया तो तुम्हें दिलवाई भी सजा हमें हमारा एक भयानक जुर्म लगा नीलम को मार कर उनने तुम्हारी बेगुनाई के सबूत तो मिटा दिये मगर तुम्हारी ताकत और नफर से घबरा गए और इसलिए तुम्हें जेल से बाहर लाकर खत्म कर दिना चाहते थे क्या? जब हमें ये खबर मिली तो तुम्हें बचा कर हम यहां ले आए जिसे हमने अपनी भूल का प्राफचित समझा तुम्हारे बाद उनका निशाना थी संगीता हमने वो निशाना भी नाकाम कर दिया और यह नहीं अर्जुन उस राद जिस पालट ने तुम पर जानलेवा हमला किया था वो भी महाकाल का आदमी था अगर हम वक्त पर गोली ना चलाते तो अपने आपको हम जिन्दगी पर मौफ नहीं कत्माते मैं आपको कितना गलत समझ पैठा मुझे माफ कर दिजे अर्जुन संगी था सेले पे इतना बोज लिए कैसे जीते आप सिर्फ उन दुश्मनों को खत्म करने के लिए अर्जुन तुम्हारे सीने में बदले की आग और हमारी चाती में इंतकाम का तुफान तुम्हारे पास टाकत है हमारे पास टाकत और तमाग दोनों हम दोनों मिलकर चाहें तो उन पापियों से युद्ध लड़ सकते हैं जैसे कृष्ण अर्जुन ने कौरव से युद्ध लड़ा था हम वो कृष्ण अर्जुन तो नहीं बन सकते लेकिन उन्ही की तरह हम अपने जीवन की महाभारत का ये युद्ध इसका यूब में लड़ सकते हैं वहाँ कौर्वों का खात्मा हुआ था और यहाँ यहाँ कातिलों का खात्मा होगा और इंतकाम कि इस जंग में यह अरजुन मरते दम तक आपके साथ